चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट इंफॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हौसला हो तो क्या नहीं पाया जा सकता। इंसान में सच्ची प्रतिभा होनी चाहिए, बस फिर कोई भी कठिनाई उसका रास्ता या उसके बुलंद हौसलों को मात नहीं दे सकती। यहाँ हम बात कर रहे हैं ऐसे शख्स की जिसने अपने जज्बे को कायम रखा और अपनी मंजिल को पाने का रास्ता बनाया और उसे हासिल भी किया। तो दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं srikanth bolla के बारे में। तो जुड़े रहिए इस वीडियो के साथ और जानिए सफलता के पीछे असफलता की कहानी। srikanth bolla जो बचपन से ही ब्लाइंड है, आज 500 करोड़ की consumer food packaging company Wallet Industries के सीईओ के पद पर नियुक्त है। उन्होंने यह कंज्यूमर फूड पैकेजिंग कंपनी बनाकर कई लोगों के लिए एक मिसाल कायम की है। हैदराबाद के srikanth bolla का बचपन कई कठिनाइयों से गुजरा। उनके परिवार की मासिक आय लगभग 1600 रुपये थी और आपको यह जानकर हैरत होगी कि जब श्रीकांत का जन्म हुआ तो उनके कुछ रिश्तेदारों और पड़ोसियों ने भी श्रीकांत के माता-पिता को उनके पैदा होते ही उन्हें मार देने को कहा था, लेकिन श्रीकांत की किस्मत में कुछ और ही लिखा था। किस्मत भी उन्हीं का साथ देती है जो खुद पर भरोसा और अपनी मेहनत से कुछ कर दिखाने का दम रखते हो। श्रीकांत भी कहाँ हार मानने वाले में से थे। कई महीनों की लड़ाई लड़ने के बाद आखिरकार श्रीकांत को साइंस पढ़ने की इजाज़त मिली और इसी के साथ श्रीकांत देश के पहले ब्लाइंड बने जिन्हें 10वीं के बाद साइंस पढ़ने की अनुमति मिली। इसके बाद श्रीकांत ने दोबारा पीछे मुड़कर नहीं देखा। श्रीकांत को अपनी स्कूली पढ़ाई पूरी करते ही अमेरिका के एमआईटी में प्रवेश मिला। इसी के साथ ही श्रीकांत देश के पहले ऐसे ब्लाइंड स्टूडेंट बने जिन्होंने एमआईटी से शिक्षा प्राप्त की। अमेरिका से जब वो अपनी शिक्षा लेने के बाद हैदराबाद में अपनी कंपनी की शुरुआत कर रहे थे, तब श्रीकांत ने लोगों को खाने पीने के सामान की पैकेजिंग के लिए कंज्यूमर फूड पैकेजिंग कंपनी का गठन करने का बताया और उसका पूरी तरह से गठन भी किया। इस कंपनी की शुरुआत श्रीकांत ने 8 लोगों की टीम से की।
उन्होंने इस कंपनी में सबसे पहले आसपास के बेरोजगार लोगों को जोड़ा, जिसमें श्रीकांत ने ब्लाइंड लोगों को काम दिया। जब से श्रीकांत की कंपनी अच्छी रफ्तार पकड़ने लगी तो फंडिंग की दिक्कत आना शुरू हो गई, लेकिन श्रीकांत इससे पीछे हटने वाले नहीं थे। उन्होंने कई फंडिंग कंपनियों से और निजी बैंकों से फंड जुटाकर अपने काम में लगाया और उसको आगे बढ़ाया। श्रीकांत की कंपनी ने फर्श से अर्श का तक का सफ़र तय किया। आज श्रीकांत की कंपनी के तेलंगाना और हैदराबाद में चार प्लॉट हैं, जिसमें हजारों की संख्या में कर्मचारी कार्यरत हैं। श्रीकांत कहते हैं कि जब सारी दुनिया उनसे कहती थी कि वह कुछ नहीं कर सकते, तो वह उनसे कहते थे कि सब कुछ कर सकते हैं। आज जिस मुकाम पर श्रीकांत हैं, उन्होंने अपनी इस बात को साकार भी कर दिखाया है। श्रीकांत कहते हैं कि अगर आपको अपनी ज़िंदगी की जंग जीतनी है तो सबसे बुरे समय में धैर्य बनाकर रखें, सफलता आपको जरूर मिलेगी। तो दोस्तों, ये थी सफल srikanth bolla की असफलताओं की कहानी। नेक्स्ट टाइम हम एक और कहानी लेकर आएंगे। तब तक good bye and take care.